आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो बसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ क्वेशन में क्या दिया गया है कि यह है first-order reaction सबसे important जिस first-order reaction है तो time requires for 10% completion जो 10% completion हो जाता है first-order reaction का 298 Kelvin पर ठीक ना और जो 25% completion होता है 300 308 Kelvin पर इन दोनों का जो time है वो दोनों same है the time required for 10% completion of first order reaction at 298 Kelvin is equal is equal to the time the required for 25% completion at 308 Kelvin if the pre-exponential factor of the reaction is 3.56 into 10 ki power 9 s minus 1 second minus 1 ठीक तो यहाँ पर pre-exponential factor अपन को given है 3.56 into 10 ki power 9 second inverse है तो calculate the rate constant आतो अपने को rate constant calculate करना है 318 Kelvin पर 318 Kelvin पर and also the energy of activation मतलब यह भी यह भी अपने को find out करना है अपन लोग का question solve करते हैं तो लिखेंगे T1 के लिए अपन लोग लिखते हैं 2.303 होता तो 2.3 अपन लोग यूज करते हैं अपन के वन log of 100 अपन 100 माइनस x होता था तो x यहां पर क्या है 10 है तो यह हो जाएगा 2.3 k1 into log of 10 by 9 और T2 के लिए हो जाएगा 2.3 k2 log of 100 by 100 minus 25 तो यहां जाएगा 2.3 k2 log of 4 by 3 तो अपन को पता है कि time required से मैं जो given है अपने को यहां पर कि time required equal है ठीक तो यहां पर अपन लोग T1 equal to T2 कर देते हैं तो T1 equal to T2 जब करेंगे तो क्या हो जाएगा 2.3 by k1 log of 10 by 9 equal to 2.3 k2 log of 4 by 3 और अब इसको अपना के solve करते हैं तो value आजाएगी k2 by k1 की log of 4 by 3 upon log of 10 by 9 जब इसको solve कर देंगे तो अपने को log की properties यूज़ करेंगे तो अपनी value हाजाएगी 2.73 और log की properties कौन यूज़ करेंगे अपन लोग log a by b तो log a by b की value होती है log a minus log b फिर अपन log table से इसको value find out कर लेंगे और अब आगे solve करते हैं तो आगे solve करेंगे तो यहाँ से अपन लोग ने k1 by k2 by k1 की value find out कर लें k2 by k1 अपने को क्या मिल गया k2 by k1 मिल गया 2.73 और अपन लोग को पता है की log of k2 by k1 क्या होता है यह अपन 2.303 r t2 minus t1 upon t1 into t2 यह अपन लोग ने आरेनियस एक्वेशन से find out किया है तो आरेनियस एक्वेशन क्या होता है आरेनियस एक्वेशन एक्वेशन होता है log of k2 by k1 equal to e upon 2.303 r और ब्रेगड में t2 minus t1 upon t1 into t2 तो यहाँ पर आपन लोग अब सब की value put अब करेंगे तो सब की value put करेंगे तो आजाएगा log of 2.73 जो आपने अभी find out करी और e1 की value अपने को find out करनी है और 2.303 और r की value होती है 8.314 और k2 minus k1 upon sorry t2 minus t1 upon t1 into t2 तो यह हो जाएगा 10 upon 298 into 398 ठीक तो यहाँ से आपन लोग ea की value find out कर लेंगे तो ea equal to हो जाएगा 76.6 into 10 की power 3 joule mole minus 1 बहुत important है क्या कहते हैं यहाँ पे unit सब का याद रखना है unit के बिना आपने को number पूरे नहीं मिलते हैं तो यहाँ पे आप बांसर जाएगा 76.6 kilo joule per mole kilo joule per mole अब अपने को एक चीज और find out करने थे अपने को k की value find out करने तो इसके लिए आपन लोग फिर से rns equation लिखते हैं तो rns equation से k equal to क्या होता है ae की power minus ea upon rt तो यहाँ पे हम लोग लेंगे लेकिन base e रहेगा तो जिसको आपन लोग की एक property उसकी लोग की property क्या ही उसकी लोग की property थी log ln e इसको लिख सकते हैं या तो log e to the base e एकी value होती है 1 तो अब आगे अपन solve करेंगे तो आगे solve करेंगे तो यह हो जाएगा यहाँ से log of ln of ln of k equal to ln a की value अपने को question में दिये है e की value क्या दिये है अपने को question में अपने को दिये 3.56 into 10 की power 9 तो यह जाके हम लोग use कर लेंगे यहाँ पर e की तो e की value क्या हो जाएगी 3.56 into 10 की power 9 minus ea की value हो जाएगी 76.6 kJ जो अपने लोग ने अभी उपन निकाला है ठीक into 10 की power 3 और अपन r की value हो जाएगी 8.314 और यहाँ पर हो जाएगा यह हो गया और into t की value 318 तो अब यहाँ से solve कर लेंगे तो अपने को k की value निकाल जाएगी k की value आजाएगी 9.3 into 10 की power minus 4 second inverse Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजिए अपने doubts 8444 पर